दोस्तों, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल नोट में स्वागत है। आज के जो वीडियो है, इस वीडियो में हम आपके लिए history का syllabus लेकर आए हैं class12 के लिए, सेशन 2022 और 23 के लिए। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि आपका जो mid term exam होगा उसमें क्या syllabus आएगा, आपका जो प्री बोर्ड और बोर्ड एग्ज़ाम होगा उसका क्या syllabus होगा, कौन-कौन से जो चैप्टर्स हैं इस साल डिलीट कर दिए गए हैं। तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो इन सभी जानकारी के लिए वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें और हाँ, वीडियो जो है दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा ताकि उनको भी जो है syllabus के बारे में पता चल सके। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं history की आपकी तीन बुक्स हैं। ठीक है, फर्स्ट जो बुक है उसमें चार चैप्टर्स हैं, सेकंड जो बुक है उसमें पांच चैप्टर्स हैं और जो थर्ड बुक है उसमें छः चैप्टर्स हैं। यानी कि टोटल आपके पंद्रह चैप्टर्स हैं, जिसमें से इस साल जो है तीन चैप्टर्स डिलीट कर दिए गए हैं, बाकी जो बारह चैप्टर्स हैं वो आपके syllabus में आ रहे हैं। अब उन चैप्टर में से कौन आपके mid term में आएगा, कौन आपका प्री बोर्ड में आएगा और कौन आपका बोर्ड एग्जाम में आएगा, वो देख लेते हैं। तो दोस्तों, आपकी जो history की बुक वन है उसका चैप्टर नंबर वन ईंटें मनके तथा अस्थियाँ, ये आपके mid term exam में आ रहा है। चैप्टर नंबर टू राजा किसान और नगर, ये भी आपके mid term में आ रहा है। चैप्टर थ्री बंधुत्व जाति तथा वर्ग, ये भी आपके mid term exam में आएगा। और यहाँ जो आपको टॉपिक्स दिख रहे होंगे राइट साइड में कॉलम जो है उसमें जो है वो टॉपिक्स लिखे गए हैं, वही आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। ठीक है, फिर चैप्टर फोर विचारक विश्वास और इमारतें, यानी बुक वन के जो चारों चैप्टर्स हैं वो आपको पढ़ने हैं mid term exam के लिए। आपका mid term exam कब होगा अभी मैं बता देता हूँ। आपका जो mid term exam है वो तीस सितंबर के बाद हो जाएगा। तो अभी जो मैं syllabus बता रहा हूँ, जो चैप्टर्स बता रहा हूँ, वो आपके स्कूल में तीस सितंबर से पहले करवा दिए जाएंगे। फिर इनका रिवीजन होगा, फिर आपका mid term exam होगा। ठीक है, तो और कौन-कौन से चैप्टर्स हैं पहले वो देख लेते हैं। तो बुक वन के जो चारों चैप्टर्स हैं वो आपके mid term exam में आ रहे हैं। फिर बुक टू का जो चैप्टर फाइव है यात्रियों के नज़रिए, ये चैप्टर आ रहा है। चैप्टर सिक्स भक्ति सूफी परंपराएं, ये आ रहा है। चैप्टर सेवन एक साम्राज्य की राजधानी विजयनगर। चैप्टर एट किसान जमींदार, सॉरी किसान जमींदार और राज्य, ये जो चैप्टर्स हैं बुक टू के ये आ रहे हैं। बुक टू का एक जो चैप्टर है चैप्टर नंबर नाइन शासक और इतिवृत्त, ये चैप्टर आपका डिलीटेड है। इसमें से ना आपका mid term exam में कुछ पूछा जाएगा ना आपके बोर्ड एग्जाम में, यानी कि ये पूरे साल के लिए चैप्टर डिलीटेड है। चैप्टर नंबर नाइन शासक और इतिवृत्त, और ये बुक टू का चैप्टर है। ठीक है, बुक टू का लास्ट चैप्टर। फिर जो बुक थ्री है उसका चैप्टर नंबर टेन उपनिवेशवाद और देहात। यहाँ तक जो मैंने आपको चैप्टर बताए, पहले जो चार चैप्टर्स बुक वन के, बाद के जो चार चैप्टर्स थे वो बुक टू के, और ये जो एक चैप्टर है बुक थ्री का, यानी ये जो टोटल नौ चैप्टर्स हैं ये आपको तीस सितंबर दो हज़ार बाईस तक जो है स्कूल में करा दिया जाएगा। तीस सितंबर तक आपको इसको कंप्लीट करना है। उसके बाद जो होगा आपका इन, इन चैप्टर्स का रिवीजन होगा, और फिर तीस सितंबर के बाद यानी कि अक्टूबर के महीने में कभी भी जो आपका मिड टर्म एग्ज़ाम हो सकता है, तो उसमें जो है यही नौ चैप्टर्स आएंगे। ठीक है, कौन कौन से चैप्टर्स हैं आप वापस देख सकते हैं। ठीक है, तो ये जो नौ चैप्टर्स हैं ये आपको तीस सितंबर तक करवा दिए जाएंगे। बाकी और भी जो आपके syllabus में चैप्टर्स हैं वो देख लीजिए। ये जो बाकी अभी मैं चैप्टर्स आपको बताऊंगा, ये चैप्टर्स आपको मिड टर्म जो एग्ज़ाम आपका हो जाएगा उसके बाद करवाए जाएंगे। ठीक है, तो इसमें बुक थ्री का चैप्टर इलेवन विद्रोही और राज्य, चैप्टर ट्वेल्व जो है बुक थ्री का वो डिलीटेड है, उसका नाम क्या है, औपनिवेशिक शहर। ठीक है, वो डिलीटेड है इस साल के लिए, ना उससे बोर्ड एग्जाम में आएगा ना कहीं पे आएगा, यानी कि पूरे साल के लिए डिलीटेड है। चैप्टर थर्टीन महात्मा गांधी और राष्ट्रीय आंदोलन, चैप्टर फोर्टीन भी आपका डिलीटेड है, इसका नाम क्या था, विभाजन को समझना। ये चैप्टर फोर्टीन है, ये भी डिलीटेड है आपका इस साल के लिए। और चैप्टर फिफ्टीन संविधान का निर्माण, यानी ये जो चार चैप्टर्स आपको मैंने बताए, तीन चैप्टर्स, चैप्टर इलेवन, चैप्टर थर्टीन और चैप्टर फिफ्टीन, ये जो तीन चैप्टर्स है आपको तीस सितंबर के बाद, यानी जब आपका तीस सितंबर के बाद mid term exam हो जाएगा, उसका आपका रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है, उसका जो question paper है आपके स्कूल में डिस्कस होगा, उसके बाद जो आपको ये तीन चैप्टर्स करवाए जाएंगे। ठीक है, और ये जो पूरा syllabus मैंने आपको अभी बताया, नौ चैप्टर्स आपके mid term exam के लिए और बाकी के जो तीन चैप्टर्स हैं वो mid term exam के बाद करवाए जाएंगे। यानी जो टोटल syllabus मैंने आपको बताया ये पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बाईस तक जो है आपको स्कूल्स में कंप्लीट करवा दिया जाएगा। ठीक है, उसके बाद पूरा जो जितने भी दिन बचते हैं पेपर में उसमें आपका रिवीजन होगा। ठीक है, रिवीजन के बाद आपका दो हज़ार तेईस में जो है Pre board exam होगा। ठीक है, जिसका जो पैटर्न होगा एकदम सेम होगा बोर्ड एग्ज़ाम की तरह। Pre board exam में भी आपको मैं बता दूं कि पूरा syllabus आता है और बोर्ड एग्ज़ाम में भी पूरा syllabus आता है। ठीक है, तो ये जो mid term exam था बस आपकी प्रैक्टिस के लिए था, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं कि शुरुआत में नहीं पढ़ते हैं, लास्ट में जाके पढ़ते हैं। तो अगर mid term exam होगा तो उन्हें शुरुआत में भी पढ़ना पड़ेगा ताकि उसमें भी उनके अच्छे मार्क्स आ सकें। ठीक है, और वेटेज मैं आपको बता दूं तो बस बोर्ड एग्ज़ाम की लगेगी। ये जो Pre board exam है और ये जो mid term exam है ये आपकी प्रिपरेशन के लिए है। ठीक है, टर्म वन और टर्म टू का तो झंझट पहले ही ख़त्म हो चुका है। ठीक है, तो ये सब जानकारी आप जानते होंगे। ठीक है, यहाँ पे वही लिखा है कि पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बाईस तक जो है आपका पूरा syllabus जो है करवा दिया जाएगा। फिर Pre board exam होगा, फिर प्री बोर्ड का जो question paper है वो आपको स्कूल में सॉल्व करवाया जाएगा, उस पर डिस्कशन होगा, क्योंकि जो बोर्ड का एग्ज़ाम होगा और जो प्री बोर्ड का एग्ज़ाम, दोनों का पैटर्न एकदम सेम होगा। ठीक है, उसके बाद आपको जो सी बी एस ई के sample paper जारी करेगी सी बी एस ई, उसकी प्रैक्टिस स्कूल में करवाई जाएगी और आपका रिवीजन होगा। फिर आपके होंगे बोर्ड एग्ज़ाम्स। तो ये तो था थ्योरी का, यानी जो आपकी थ्योरी है। अब उसमें देख लीजिए मैप्स भी हैं आपके। मैप में क्या क्या है देख लीजिए, बुक वन से ये वाले मैप्स आ रहे हैं।
ठीक है, आप देख, आपने देख लिया होगा बुक टू से ये मैप्स आ रहे हैं और बुक थ्री से आप यहाँ से देख सकते हैं ये सभी जो मैप्स है वो आ रहे हैं। तो ये जो था आपका syllabus था history का, टोटल आपके आ रहे हैं पंद्रह में से बारह चैप्टर, तीन चैप्टर जो डिलीट है मैंने आपको बता दिया। ठीक है, आप देख सकते हैं वीडियो में। और नौ चैप्टर्स आपके आएंगे mid term exam में, बाकी जो तीन हैं चैप्टर्स बचते हैं वो आपके mid term exam के बाद करवाए जाएंगे। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए। ठीक है, ये जो था थ्योरी का syllabus था। ठीक है, प्रैक्टिकल का syllabus आपको पता चल गया होगा। तो आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी और सब्जेक्ट के syllabus के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you again and thanks for watching.